यह देखे एक ट्वीट है यह महान भागबजी का यानि जो सरसंग चालक है आरसस प्रमुक है उनका ट्वीट है यह और उस ट्वीट में क्या लिखा है ये लिखा है अब सभी यह मेरे बयान देने से बहुत तलगा है अब सभी हिंदू विरोधी और देश द्रोहियों की मूर्ती धुस्त की जाएगी चाहे गांधी की हो या नहरू की या आमबेटकर की हो या पेरियार की आए हुए सभी मेरे मीडिया बंधों को बहुत बहुत स्वागत जैवीम नमो पताए साथियों आज जो यह प्रेस कॉंफरेंस बुलाई है यह बहुत महत्पूर्ट प्रेस कॉंफरेंस अभी आपने देखा कि जंतर मंतर पर बाबरी मज्जीद के सिलसिले में एक प्रदर्शन हुआ उसमें कुछ मीडिया साथियों ने मेरे से पूचा उसमें एक बात आई मंदिर तोड़ने वाली और इस मंदिर तोड़ने वाली बात पर पूरे देश में जबर्दस तरीके से हंगा ममचा हुआ उस पूरी बात को समझने की कोशिश नहीं की गई लेकिन एक पर्टिकुलर पोर्शन निकालके वो लगबग एक सवा मिनट का है और उसको पूरे देश में वाइरल किया जा रहा है बहुत तबियस से वाइरल किया जा रहा है उनके द्वारा मेरा नंबर मेरा फोन नंबर लगातार फेस्बुक पर सोशल मीडिया पर डाला जा रहा है मेरे नंबर को ट्रेक किया जा रहा है टेप किया जा रहा है मुझे ट्रोल किया जा रहा है और मुझे जान समारने की धंकी दी जा रही है मेरी हड़ी पस्रिया और देने और brightness मैं अधी गीतर भबक्वी से दरने वाला नहीं या मैंने बहूत देखे हैं ऐसी धंकिया होती हैं इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता लेकिन जिस बयान पर किस ना हंगाम, जिस बयान से लोगों को इतना दुख हुआ है, लोगों की भावनाएं आहत हुई है, लोगों को दर्ध हुआ है, जो बिलकुल तीर की तरह चुबा है, जानना नहीं चाहेंगे कि वो बयान मैंने क्यों दिया, क्या कारण है उसके पीछे, कि मैंने इतना कड़वा बयान दिया किसी की भावनाओं को आहत करना मेरा मकसद नहीं था, किसी का अपमान करना मेरा मकसद नहीं था, लेकिन लोगों को उस दर्ध का एहसास कराना मेरा मकसद था, जिस दर्ध की वजए, जिस दर्ध को हम लोग लगातार सहते हैं जेलते हैं, और वो दर्ध क्या है, मंदिर तोड़ने की बात नहीं कई है पूरा वीडियो देखिया किसी हिंदू मंदिर को तोड़ने की बात नहीं कई है लेकिन हिंदू संगटन मेरे खिलाब है इससे फर्ग नहीं पड़ता कितने भी खिलाब हो जाओ और भी जो भी हो वो भी साथ में खड़े हो जाए इससे फरक नह में क्या लिखा है यह लिखा है अब सभी यह मेरे बयान देने से बहुत तलगा है अब सभी हिंदू विरोधी और देश द्रोहियों की मूर्ती धुस्त की जाएगी चाहे गांधी की हो या नहरू की या आमबेटकर की हो या पैरियार की यह कौन देरा बयान सर संग चालक मोहन भागवत यह उनके ट्वीटर पर है और यह सोशल मीडिया पर घूमता हुआ मेरे पास आया आप चाहें इसको देखें मैं इसको शेर भी आपको करूँगा यह देखें बहुत ध्यान से यह एक ट्वीट है जिसमें यह सब कहा गया है मैं आपको फिर इससे पढ़के सुनाता हूँ देखें आप इसको यह किसी साधारण व्यक्ति का नहीं है किसी चलते फिर्प्ते व्यक्ति ने नहीं कहा है इस देश के आज के सबसे ताकत्वर व्यक्ति ने क्या है आरसे सिप्रमुग ने कहा है यह उनका ट्वीट है उनके कि हिंदू विरोधी और देश द्रोईयों की मूर्ति ध्वस्त की जाएगी चाहे गांधी की हो यह नहरू की हो यह अंबेटकर की हो यह पैरियार की भाई गांधी और नहरू हिंदू विरोधी कब से हुए भाई चलो मैं मान लेता हूं कि बाबा साब डॉक्टर अंबेटकर पैरियार साब कह सकते हैं आप हिंदू विरोधी वो भी नहीं थे वो पाखंड विरोधी थे उस उच नीच पर आधारित व्यवस्ता उसके विरोधी थे वो व्यक्ति की विरोधी नहीं थे किसी जाती धर्मियत संपरदाई की विरोधी नहीं थे उस विचारधारा की जिस विचारधारा में उच नीच का भेद भावता छुआ छूती उस विचारधारा की विरोधी थे परमकुझे बोधिसाथ बावड़ा साब डॉक्टर अंबेटकर और इवी रामस्वामी नायकर पैरियार लेकिन आ कि मौशन भागवजी क्या इंग चीजों से हमें दुक नहीं होता है क्या इंग चीजों से इस देश के जो लोग इनको मानने वाले हैं बहुजन समाज के लोग हैं अनुसुचे जाती जनजाती के लोग हैं आदिवासी पिछड़े दलित शोशित पीड़ित समाज के जो लोग हैं माइनर्टी के जो लोग हैं बेकवर्ड के जो लोग हैं और इस देश के धर्म निर्पेक्ष अच्छी सोच रखने वाले किसी भी चाती संपर्दाय के जो लोग हैं उन्हें दर्द नहीं होता यह जो कहा था मैंने इसलिए कहा था कि जो दर्द आप हमें लगा हुआ आपने देखा होगा जो महरस्तर में जो कांड हुआ कितने हर चिंगे ये सारे कांड होते हैं, रोज होते हैं हर आठ मिनट में दलिस समाज की एक बेहन बेटी की इजज़त आबरू लूटी जाती है उसका कतल किया जाता है, उसका रेप किया जाता है कोई नहीं बोलता लेकिन मैंने ये बात कही तो सब बोले और मैंने ये जान के कही ये एहसास दिलाने के लिए कि जो तुम घिर्णा फैरा रहे हो जो तुम नफरत फैला रहे हो और तुमारे सरसंग चालक फैला रहे हैं इस घिर्णा का इस नफरत का केवल एक पढ़नाम होगा इस देश में नफरत फेलेगी और पूरा जेश नफरत की और अशान्ति की आग में जुलत न लगेगा क्या यही चाहते हैं और केवल यही नहीं इसके बाद में आपने देखा राम देव ने जिस तरह का बयान की दिया राम देव ने कहा जो एक वैचारी कांति थी परम पुझे बोधिसाद बाबा साब डॉक्टर अंबेटकार पैरियार साहुजी महाराज रश्पिता महत्मा जोतीबा फुले संतकबीर उन सब की जो थी वो जो उनकी विचारधारा थी क्रांतिकारी विचारधारा जिसने इस द बयान कहीं ऐसी जगे नहीं दिया गया वह एक बहुत बड़ी सभाती बड़े प्रबुद्ध लोग बैठेते आप उस वीडियो को देखिए उसमें समझ माता है और किसी भी उस सभा के प्रबुद्ध व्यक्ति ने उसका कोई विरोध नहीं किया उसके बाद भी किसी ने उ पढ़ते हैं कि मर जाता है आप हमारे महापुरुस्तों का अपमान करेंगे और हम शांत बैठे रहेंगे और यह कौन कह रहा है यह प्रमुक लोग है वो कह रहे हैं आप नफरत थेलाओगे तो नफरत ही मिलेगी इसलिए मैंने आज तक जीवन में किसी कौप शब्द नहीं सामन जैसे समन में सब देश चलेगा हम एक दूसरे के सहीोगी बने एक दूसरे के साती बने उससे देश चलेगा नफरत पढ़ाने से कुछ नहीं होगा और मुझे मारने की धमकिती है आप धमकिया चाहें जितनी तो मैं इसके उपर कानूनी कारवाई भी कर सकता हूं सारी चीज़े जानता हूं लेकिन अभी की नहीं है क्योंकि मैं एहसास कराना चाहता हूं कि तुम जो कर रहे हो वो गलत है इस देश को जोड़ो इस देश को तोड़ने की कोशिश मत करो और तुमने जितनी महनस करके मेरा वो वीडियो चलाया मैं तुम्हें चैलेंज कहता हूं ये वीडियो भी चलाओ दिखाओ लोगों को सच्चाई दिखाओ लोगों को कि सच्चाई ये है ये दर्द तुम्हें ही होता है हमें नहीं होता किस शीच की जरूत है इस देश में और कौन कह रहे हैं महान भागवत कौन है महान भागवत सरसंग चालक क्या हैं महान भागवत को 190 कमांडो मिले हुए हैं सुरक्षा के लिए भाई तुम्हें क्या जरूत है उन्हें BMW गाड़ी मिली हुई है blood fruit उन्हें जेट पिला security मिली हुई है महान भागवत इस देश के सबसे किता की ताकत्वर व्यक्ति जो कहते हैं कि तीन दिन में हम सेना तियार कर देंगे पाकिस्तान के गलाव तुम्हें security मेरे वकील साती किसी भी धरम जाती संपरदाय कि मेरा इतना संबान मुझे इतना प्यार दिया है कि मैं आपको बता नहीं सकता और मेरे इस बयान से वो भी आहात में पर मैंने जान भूच के का उन्हें भी पता लगनी चीए कि घिरना फेलाई जा रही है इस घिरना को रोकना तुम्हारा भी का मैंने आज तक किसी को कुछ नहीं का फिर आज क्यों कहूंगा लेकिन कहना पड़ा क्योंकि क्या समझ रहे हमने हाथ में चूणिया पर में की हम बिल्कुल ऐसे ही जो तुम कहोगे हम बर्दास करते रहेंगे बहुचन समाज किसी हालत में भी ये चीज़ां बर्दास करने को तयार नहीं जहां तक मारने की बात है मार दो मुझे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता मेरे मरने से अगर ये दलिस समाज ये बहुचन समाज ये पिछला समाज ये आदिवसी समाज अगर मेरी मौत के बाद खड़ा हो जाता है अब आज बुलंद करने लगता है अपने संगर्ष करना सुरू करता है तो मेरे लिए इस सी बढ़ी हा माथ पौंसी होगी मेरा तो जीवन सफल हो गया वैसे भी मेरे शरीर का मेरे शरीर की एक एक बूध मेरे शरीर का एक एक गत्रा मेरे बहुजन समाज के लिए है समाज के लिए आदिवासी समाज के लिए है इस देश के लिए है इस देश के जो अच्छे लोग है उनके लिए मेरा जीवन है मुझे कोई फरक ने पड़ता लेकिन गलत बात नबरदास की है नबरदास करेंगे और मुँतोर जबाब देंगे इस बात का चाहे कोई भी हो वो सरसंग चलक हो, रामदेव हो इस देश का प्रधान मंत्री हो कोई भी हो, अगर इस तरह की बात की जाएंगी जबाब मिलेगा, मुँतोर जबाब मिलेगा हम सोय हुए नहीं है हम किसी से भीक नहीं मांग रहे भीकारी नहीं है, हम खुद महनत करते हैं तो कमा के काते हैं, पूरा बहुजन समाज महनत करता कमा के काता हैं तुम क्या कर रहो, लूट रहे हो कभी इस बात पर आवाज नहीं उठाई मैंने सिर्फ बात कही तो कभी आवाज उठाई नरंदर मोदी गुजरात के मुख्यमंतरी जिस समय ते लगबख 400-400 मंदिरों को तोड़ा गया उस समय के मीडिया में सारी रिपोर्ट हैं और उस समय जो उमाभरती हैं उन्होंने आवाज भी उठाई इस बात पर विरोग भी क किसीना आवाज ने उठाई दड़िस समाज की बहुतन समाज के एक बेहन बेटी के साथ नहीं चार होता कोई आवाज नहीं उठाता देश को बेचा जा रहा है सरकर्ण आपने पांच पांच जो सरकार सार्जनिक छित्र की कंपनिया हैं उनको डिस इन्वेस्मेंट करने की जो इस सरकार ने बनाया नहीं उसे बेचने की बात कर रही है उसे बेच रही है बात क्या कर रही है चाहे वो एर इंडिया हो चाहे बीपीचील हो चाहे एंटीपीसी हो और इनमें भी एक नवरतन कंपनी हैं कौन कोर जो 83 करोर रुपए में खड़ी की गई शाद 1984 या 89 के आ follower world उसकी सवर्दस साख के उसको किसको बेचा जा रहा है अडानी को बेचा जाएगा आप देखना उसको अडानी को बेचा जाएगा कभी सरसंग तो मेरा किल्ष सिर्व आपसे यह वह आपे दूने पहँचाू कर वहाँ है नहीं हमने बात जीजों हो साथियो सच्चाई दुनिया को पता होनी चाहिए सच्चाई लोगों के सामने आनी चाहिए क्यों कोई बात हो रही है हम छुपके कहने वाले नहीं है ये सरसंग चालक का जो ट्यूटर है जो इसमें बात कही गई है ये दुनिया तक नहीं पहुँचा लेकिन हमारी बात पहुँची बहुत अच्छा हुआ अब उसके मादम से ये बात भी पहुचाओ सरसंग चालक क्या नफरत पहला रहे है और केवले ये आज का बयान नहीं है आरक्षण की बात हो समीधान की समीच्चा की बात है कितनी बातें कही गई है हम हर बात पे हम जवाब देंगे चुप बैठने वाले नहीं है बस इसलिए मैंने आज किये प्रेस कॉंफर्स बुलाई है अब आप मन में जो सवाल हो पूछना चाहें जो आपको धंकिया भी जा रही है कुछ एविडेंस है आपके पास है जो बजरंग दल के व्यक्ति ने मुझे वो दिये है धंकी और एक करणी से ना कहें उसने मुझे धंकी उतने तो बाका दा फेस्बूक पे डाला है कि क्या कोई जिंदा हिंदू है जो इस एडवोकेट भानु प्रताप सिंग के काले मुखों हरा कर दे इस तरह से उतने पूरी पोस्ट डाली है बना के और आयरेसस के बहुत से लोग हैं जो उनसे जुड़े हुए संगेटन के लोग है अलगा-लग लोग मुझे लगातार मुझे धंकी दे रहे हैं अर मेरे जो साती हैं उनका भी नंबर ट्रैप किया जा रहा है उनका भी नंबर जो टेब किया जा रहा है इससे कोई फरक नी परता क्युक्कि आज की तारिक भान कूरे देश से मेरे साथ में साती जुड़ चुके हैं क्योंकि ई-विंचितन के लिए इनकी बहुत घबराहटे इसलिए ये सारी चीने कही जारी है मेरा कहने सच्चा ही सामने लाओ तो जो आपने बयान दिया है आपको लगता है कि वो बयान सही है और आज अभी भी आप उस बयान पर सही है मैं जो कहा आपको फिर कह रहा हूँ मैंने जो बयान दिया था मैं उससे पीछे नहीं हट रहा हूं लेकिन मैंने क्यों कहा यह बताना ज़रूरी है और वो यही है कि तुम नफरत पहला रहे हो तुम्हार मैंने अगर कोई बात के तो तुम्हें बड़ा दुख हुआ न उससे पड़ी पीड़ा हुई ना सोचो तुमने खतम कर दिया नौकरियां तुमने खतम कर दी कुछ भी तुमने छोड़ा है व्यापार का भट्टा बिठा दिया गया इस विचे पर कोई बात है कुछ ने लेकिन बात क्या है इस बात को पकड़ा गया अच्छी बात है पकड़ा मैंने इस लिए बात कही एक आखरी आप सबसे अनुरोध है कि Voice 85 इंडिया को सब्सक्राइब करें, विडियोज को लाइक करें, शेर करें और कॉमेंट के जरी अपने राय दे, साथ ही में बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हमारे नए विडियोज की जानकारी आप तक सीधे पहुचती रहे